हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे chiken pulaw और साथ ही इसके साथ खाया जाने वाला रस्सा। तो बहुत ही यम्मी रेसिपी है, फटाफट से बन जाएगा, एकदम जल्दी, लेकिन टेस्ट वही बिरयानी वाला आएगा। तो एकदम जल्दी से हम बनाएँगे, शुरू करते हैं रेसिपी को, chiken pulaw और रस्सा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ ग्लास चावल लिया है और उसको धोकर थोड़ा सा पानी ऐड कर कर उसको साइड में रख देंगे थोड़ा देर के लिए फूलने के लिए। और इसके बाद अब हमने दोनों साइड कढ़ाई को चढ़ा दिया है। तो एक साइड हम चिकन को बॉईल करेंगे नमक और हल्दी डालकर, और दूसरे साइड तेल ऐड किया है तो उसमें हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालकर इसमें अब हम चिकन को ऐड करेंगे। तो ये आधा किलो चिकन है और थोड़ा सा इसको पानी में इस तरह से डुबो करके ढक करके बॉईल होने के लिए लगभग 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट में अच्छी तरह से बॉईल हो जाएगा। दूसरे साइड हम प्याज फ्राई कर रहे हैं, तो इसको एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो चलिए फ्राई हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। नॉर्मली क्या होता है ना, बिरयानी बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। चावल को अलग से पकाओ, चिकन को अलग से पकाओ, फिर दम लगाओ। और ये वाला जो प्रोसेस है ना, इसमें टेस्ट आपको वही आएगा, बट टाइम बहुत कम लगने वाला है। तो चिकन हमारा बॉईल हो चुका है, इसको हमने पानी से अलग कर लिया है और इसमें थोड़ा सा नमक और मसाले ऐड करेंगे। तो दो दो चम्मच, छोटा चम्मच है, दो चम्मच नमक, दो चम्मच हल्दी पाउडर। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ मिर्ची का पाउडर, एक ही चम्मच ऐड किया मिर्ची, और दो साथ ही दो चम्मच जो है वो धनिया पाउडर। और इसमें हम ऐड करेंगे लगभग आधा चम्मच गरम मसाला। तो चलिए पहले इन मसालों और नमक को मिक्स कर लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बिरयानी मसाला और थोड़ा सा चिकन मसाला भी ऐड किया है, थोड़ा थोड़ा ऐड किया है। और साथ ही इसमें लहसुन और अदरक कटा हुआ ऐड किया है, साथ ही थोड़ा सा धनिया और पुदीना। और इसमें अब हम ऐड करने वाले हैं थोड़ा सा प्याज जो हमने भून कर रखा था। साथ ही इसमें दो चम्मच जाएगा दही। दही आप थोड़ा कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे दो ही चम्मच यूज़ किया है।
और थोड़ा सा ऐड करेंगे तेल। तो अब सारे मसालों को चिकन के साथ जो है हम मिक्स कर लेंगे। और चिकन ऑलरेडी हमारा उबला हुआ है तो ज़्यादा बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है, फटाफट से बनने वाला है। और इसलिए हमने दोनों साइड गैस को ऑन कर दिया था कि जल्दी जल्दी से हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये हमारा चिकन जो है वो मिक्स हो चुका है दही और मसालों के साथ। तो उस कढ़ाई में ऑलरेडी तेल बचा ही हुआ था तो आधा तेल को हमने चिकन को मिक्स करने में डाल दिया था और आधा तेल में थोड़े से खड़े मसाले, हरी मिर्ची वगैरह, ज़ीरा, तेज़पत्ता ये सब डाल करके और उसमें ऐड किया है, मिक्स किया हुआ चिकन। और इसको अब हम तड़के के साथ लगभग पाँच मिनट तक भूनेंगे, क्योंकि ऑलरेडी चिकन तो हमारा पका हुआ है। बस मसालों को हम पाँच मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि कच्चेपन का टेस्ट ना रहे। चलिए हमारा चिकन जो है वो भुन चुका है। अब हमने एक कुकर चढ़ाया है और फटाफट से कुकर में बनाएँगे, जल्दी से हो जाएगा। अब भिगोए हुए चावल को जो है ऐड कर देंगे। तो ये लगभग डेढ़ ग्लास चावल है, आधा किलो हमारा चिकन है। और चावल में अब हम चिकन ऐड कर देंगे। और इसमें अब हम ऐड करेंगे पानी। तो जैसे नॉर्मल पुलाव बनाते हैं ना, एक साथ ही सब डाल देते हैं भुनने के बाद, सब्जियों को भुनने के बाद, तो वैसे ही चिकन भुनने के बाद एक साथ ही सब कुछ डाल दिया है, चावल, चिकन, पानी। तो पानी भी जो है ना, वो जिस बर्तन से जितना चा, मैं चावल लिया था, उसी बर्तन से डेढ़ गुना के लगभग पानी लिया है मैंने। और यहाँ पे जो है, वैसे तो पानी थोड़ा बहुत चावल पे भी डिपेंड करता है, कौन सा चावल कितना पानी शोक करता है, बट मैंने यहाँ पे डेढ़ गुना लिया है, जितना उस बर्तन में चावल था उसी बर्तन से डेढ़ गुना पानी, मतलब फूलने के बाद जितना चावल था। और एक सीटी लगाया है और बस chiken pulaw जो है हमारा रेडी हो चुका है। और अब हम थोड़ा सा ऐड किए हैं तेल उसी कढ़ाई में, थोड़ा सा जीरा, मिर्ची, तेज़पत्ता और साथ ही जो चिकन हमने उबाला था उस पानी को ऐड किया है, बर्तन वगैरह धो करके, तो थोड़ा मसाला भी आ गया है। और अब इसमें बाकी के मसाले और नमक ऐड कर देंगे। तो chiken pulaw तो हमारा रेडी हो चुका है। अब इसके साथ रस्सा भी रेडी कर लेते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा थोड़ा हल्दी, थोड़ा मिर्ची पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला जाएगा इसमें, साथ ही थोड़ा सा चिकन मसाला और थोड़ा सा पुलाव मसाला या बिरयानी मसाला।
या फिर पुलाव और बिरयानी मसाला नहीं भी डालेंगे तो चलता है। चिकन मसाला, गरम मसाला डाल दिए तो बस हो गया। और इसमें थोड़ा सा प्याज डाला है मैंने जो भुन के रखा था, और साथ ही थोड़ा सा पुदीना और हरी धनिया, और बस थोड़ा सा उबाल आएगा और रेडी है रस्सा। और यहाँ पे देखिए ये मज़ेदार हमारा chiken pulaw जो है वो रेडी हो चुका है। इसके ऊपर हम ऐड करेंगे भुना हुआ प्याज, हरी धनिया, पुदीना। साथ ही इसमें अब हम ऐड करेंगे थोड़ा सा घी। तो गरम गरम पुलाव है, इसके ऊपर घी डालेंगे तो ऑलरेडी मेल्ट हो जाएगा। घी से पुलाव का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, तो इसको ज़रूर से ऐड कीजिएगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा फूड कलर, तो एकदम बिरयानी वाला लुक आएगा। लेकिन फटाफट से बना है ये चिकन मसाला थोड़ा सा और थोड़ा सा पुलाव या बिरयानी मसाला। तो एक सीटी लगा और हमारा chicken biryani sorry chiken pulao जो है वो रेडी हो चुका है। तो चलिए अब इनको हम सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। और ये रहा हमारा chiken pulaw. तो बस चिकन को उबालिए, थोड़े से मसाले मिक्स कीजिए, चिकन को फ्राई कीजिए, चावल चिकन पानी और मसालों के साथ एक सीटी लगा दीजिए और रेडी हो चुका है हमारा chiken pulaw. तो चलिए गर्मा गर्म इनको अब सर्व करेंगे। और साथ ही यहाँ पे रस्सा भी हमारा रेडी हो चुका है, इसको भी हमने सर्विंग बाउल में निकाल लिया है।